हाय कैसे हो my dear all lovely fans, I hope कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी एकदम ठीक हूँ। तो गाइस बड़ी दुख के साथ कहना पड़ रहा है, वीडियो बनाना पड़ रहा है कि मार्केट जो कि काफ़ी ज़्यादा क्रैश हो चुका है। जैसे कि गाइस मैंने जब काल के दिन में वीडियो बनाया था तब मैंने उम्मीद रखा था कि जब आज के दिन में मैं जब वीडियो बनाऊँगा तब खुशखबरी के साथ मैं वीडियो बनाऊंगा और मार्केट आज के दिन में काफ़ी ज़्यादा पंप होते हुए नज़र आएंगे। कहीं ना कहीं जो मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स हैं उन्होंने भी सोच के रखा था जो काल के दिन में थोड़ा बहुत मार्केट टूट चुका है, आज के दिन में भी मार्केट पंप हो जाएंगे। मैंने भी आपको ऐसा ही बताया था, लेकिन गाइस इसके पीछे बहुत ही बड़ा एक रीज़न है, बहुत ही बड़ा एक कारण बन गया है जिसकी वजह से मार्केट में हमको पंप देखने के लिए नहीं मिला है। जिस जिस लोगों ने पैसा इन्वेस्टमेंट करके रखा है, कल के दिन में इन्वेस्टमेंट किया, उन लोगों को मैं एक ही बात बोलना चाहता हूँ, आप लोगों को बिल्कुल भी डीमोटिवेट नहीं होना है। Cryptocurrency market में ऐसा होता रहता है, कल के दिन में भी मार्केट डाउन में था, लेकिन आज के दिन के बात करें, आज के दिन में भी और भी ज़्यादा मार्केट डाउन जा चुका है। अगर हम बात करें बीटीसी की, तो बीटीसी का जो प्राइस है थर्टी थ्री लाख पर आ चुका है, जो कि काफ़ी ज़्यादा टूटते हुए नज़र आ रहा है। बात करें इथीरियम की, इथीरियम का जो प्राइस था टू लाख फिफ्टी सिक्स थाउजेंड पर गया था। अभी के टाइम में बात करें four point forty eight percent down जाते हुए नजर आ रहा है। बात करें बाइनेंस की, तो बाइनेंस का जो प्राइस है six point sixty three percent down जाते हुए नजर आ रहा है। कार्डानो की बात करें सेवन पॉइंट फिफ्टी परसेंट। अगर हम बात करें एक्सआरपी की, तो एक्सआरपी का जो प्राइस है अभी एटी वन पर चल रहा है, nine point forty two percent down जाते हुए नजर आ रहा है। एक्सआरपी का जो प्राइस है लगभग काल के दिन से डाउन जा रहा था। जैसे कि मैंने आपको सजेस्ट किया था एक्सआरपी कॉइन के अंदर इन्वेस्टमेंट करने के लिए, काफ़ी ज़्यादा मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबरों ने एक्सआरपी कॉइन के अंदर इन्वेस्टमेंट भी किया, लेकिन गाइस जिस जिस लोगों ने एक्सआरपी कॉइन को बाई करके रखा है उनको होल्ड करके रखना है, कुछ ही देर तक होल्ड करके रखना है। जैसे मार्केट पंप होगा तो साथ ही साथ आपको प्रॉफिट के साथ सेल कर देना है। अगर बात करें डॉज कॉइन की, जो डॉज कॉइन का जो प्राइस है अभी 21 पर आ चुका है, ten point forty seven percent down जाते हुए हमको नजर आ रहा है। तो गाइस अभी अभी मैं टेलीग्राम पर एक मैसेज छोड़ा है, कॉइन को सजेस्ट किया है, अगर आपके पास पैसा है, अगर आपने सोचा कि मैं पैसा इन्वेस्टमेंट करके अच्छा खासा प्रॉफिट जनरेट करूंगा, तो उसी कॉइन के अंदर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। बात करें आज के दिन की मार्केट की, जो मार्केट है गाइस, मार्केट की तरफ से बहुत ही बड़ी एक बैड न्यूज़ निकल के आए हैं, जिसकी कारण से मार्केट में हमको गिरावट देखने के लिए मिल रहा है। देखो गाइस, काश ये बैड न्यूज़ निकल के नहीं आता तो आज के दिन में मार्केट में हमको लगभग जो मार्केट है थ्री से लेकर फोर परसेंट इंक्रीज होते हुए नज़र आ जाता था आज के दिन में। लेकिन गाइस उसके बीच में दुर्घटना हो गया, उसकी वजह से मार्केट डाउन की तरफ चला गया है। तो गाइस ऐसा क्या अपडेट निकल के आई है जिसकी वजह से हमको इतना तकलीफ हो रहा है ट्रेड करने के लिए, हमारा जो पोर्टफोलियो काफ़ी ज़्यादा लॉस में आ चुका है। ये सब कुछ आपको इस वीडियो में अभी मैं स्टेप बाय स्टेप पूरी तरह से समझाने की कोशिश करूंगा। जितना भी मेरे प्यारे प्यारे सब्सक्राइबर्स हैं उनको पूरी तरह से समझ में आ जाए। गाइस अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो लगातार देखने के लिए अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर दीजिए ताकि ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो आपको लगातार मिलता रहे। गाइस हमारा एक ऑफिशियल telegram channel है जहां पर मैं Cryptocurrency से रिलेटेड कोई भी अपडेट हो, कोई भी हिंट हो, कब कौन सा कॉइन्स को बाई करना है, कौन सी रेंज पर बाई करना, कौन सी रेंज पर सेल करना, ये सब कुछ मैं आपको बिल्कुल फ्री में गाइड करता रहता हूँ। अगर आपको Cryptocurrency market से ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट लेना है, थोड़ा बहुत नॉलेज भी लेना है, तो आप जो है हमारा ऑफिशियल telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी गई है। अभी हम आगे बढ़ते हैं और वीडियो को करते हैं स्टार्ट। गाइस ये जो न्यूज़ है, इस न्यूज़ की वजह से हमको आज के दिन में मार्केट में काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने के लिए मिल रहा है, जो कि ब्राज़ील की तरफ से ये अपडेट निकल के आया है। ये न्यूज़ निकल के आए, कहीं ना कहीं ये एक नेगेटिव न्यूज़ है मार्केट के लिए, मार्केट के लिए काफ़ी ज़्यादा खतरा भी बन सकता है। देखो गाइस अभी जो ब्राज़ील के अंदर बहुत ही बड़े एक अमाउंट का मनी लॉन्ड्रिंग हुआ है, बहुत ही एक हेवी अमाउंट का मनी लॉन्ड्रिंग हुआ है, जिसकी पीछे ब्राज़ीलियन का लगभग 150 पुलिस वाला पूरी तरह से ढूंढ रहा है, पूरी तरह से सर्च कर रहा है कि कौन सी जगह पर ऐसा काम हुआ है, कहाँ पर हुआ है। देखो गाइस जो भी न्यूज़ आया है बहुत ही बड़ी एक बैड न्यूज़ निकल के आया है और वो जो न्यूज़ है जो ब्राज़ील की तरफ से ये अपडेट निकल के आया है, ब्राज़ील में पहले भी ऐसा दुर्घटना हो चुका है लगभग 2018 में, अभी हाल ही में भी और एक दुर्घटना हुआ जो कि बहुत ही बड़ा एक हेवी अमाउंट का मनी लॉन्ड्रिंग हुआ है, जिसके पीछे लगभग 150 पुलिस वाला पूरी तरह से इसको ढूंढ रहे, कहाँ पर हुआ, किस तरह से हुआ है। आप यहाँ पर नज़ारा देख सकते हो कि पूरी तरह से ढूंढ रहा है। जैसे पता चलेगा तो उसके ऊपर तुरंत ही एक्शन लिया जाएगा। कितना ज़्यादा मनी लॉन्ड्रिंग हुआ है ये तो पता नहीं चला, लेकिन के जो भी ये अपडेट निकल के आया है बहुत ही बड़ी एक खतरनाक अपडेट निकल के आया है। काफ़ी ज़्यादा मनी लॉन्ड्रिंग हुआ होगा जिसके पीछे इतना ज़्यादा पुलिस वाला पूरी तरह से ढूंढ रहा है कहाँ पर हुआ है, कौन सी लोगों ने किया है। लेकिन गाइस अभी जो मनी लॉन्ड्रिंग हो गया है उसके पीछे हमको मार्केट में गिरावट देखने के लिए मिल रहा है, लेकिन गाइस आगे चलकर ये ठीक हो जाएंगे। अभी देखो जो मनी लॉन्ड्रिंग हुआ है इसके पीछे मार्केट थोड़ा डाउन में गया है। गाइस काफ़ी एक हेवी अमाउंट को जब लॉन्ड्रिंग होता है तो एक्सचेंज के अंदर से बाहर निकाल देते हैं। तो जब किसी भी एक्सचेंज के अंदर से पैसा अचानक से गायब हो जाता है तब जाहिर सी बात है जो Cryptocurrency market टूटते हुए नज़र आता है। तो कुछ इस तरह से ही हुआ है। लेकिन गाइस इसके लिए आपको घबराने का ज़रूरत नहीं है। अगर इतना बड़ा हैवी अमाउंट का मनी लॉन्ड्रिंग नहीं होता तो आज के दिन में जो मार्केट में हमको शायद ही गिरावट देखने के लिए नहीं मिलता, लेकिन जो होना था हो चुका है। लेकिन गाइस आगे चलकर वो ठीक हो जाएंगे, इसके लिए आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। देखो गाइस मैं सुबह सुबह उठकर इसलिए वीडियो बनाया ताकि मैं आपको बता सकूं कि किसके रीज़न से मार्केट इतना तेज़ी से नीचे की तरफ जा रहा है। देखो गाइस अभी आगे चलकर और अच्छे अच्छे गुड न्यूज़ भी निकल के आएंगे। जैसे अच्छे अच्छे गुड न्यूज़ निकल के आएंगे मार्केट धीरे धीरे बैकअप लेना शुरू हो जाएंगे। अगर आपने किसी भी कॉइन के अंदर पैसा इन्वेस्टमेंट करके रखा है, आपको होल्ड करके रखना है। तो I hope कि जितना भी आपका डाउट था कल से लेकर आज तक मार्केट किसकी रीज़न से नीचे जा रहा है वो रीज़न आपको पता चल गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। अभी के लिए इतना ही था, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thanks for watching, love you my dear family, all the best, अपना ध्यान रखना।